नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं OnlyIAS में। हम लोग अपने Supreme Court judgement की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए अगले केस पे बात करेंगे जिसका नाम है Champakam Dorairajan versus state of Madras. देखिए, साथ ही साथ हम लोग Minerva Mills versus Union Of India भी पढ़ेंगे, साथ में थोड़ा सा हम लोग गोलकनाथ केस जो ऑलरेडी पढ़े हैं उसका भी थोड़ा इंट्रोडक्शन देंगे सो that हम लोग को समझने में ईजी हो। बट सबसे पहले हम लोग जानेंगे Article 16 क्या बोलता है और Article 15 क्लॉज 1 और क्लॉज 2 क्या बोलता है। देखिए, आर्टिकल मैंने आपको पहले लेक्चर में बताया है, Article 16 जो है हमारा, उसमें यह है कि स्टेट जो है वो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट और अपॉइंटमेंट में किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है, उसको इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करानी होगी। ठीक है, स्टेट किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता, उसको इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करानी होगी पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में। किस बेसिस पे नहीं कर discrimination? Religion, race, caste, sex, descent, place of birth, residence. ठीक है, 15 क्लॉज 1 क्या बोलता है आपका? 15 क्लॉज 1 बोलता है स्टेट 5 ग्राउंड में किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है। 15 क्लॉज 1 बोलता है स्टेट किसी के साथ भी religion, race, caste, sex, place of birth के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है। 15 क्लॉज 2 क्या बोलता है? स्टेट के साथ ही साथ सिटीजन कहीं भी, मतलब कि पब्लिक प्लेस पे किसी भी के साथ religion, race, caste, sex, place of birth के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है। दोनों आर्टिकल को हमने समझ लिया है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Champakam Dorairajan जो हैं वो एक महिला थी, ग्रामीण महिला थी, और वो मेडिकल कॉलेज में एडमिशन नहीं ले पाई जबकि उनका सफिशिएंट उन्होंने स्कोर किया था, क्योंकि जो मद्रास गवर्नमेंट थी वो 1927 का एक ऑर्डर था। 1927 का कौन सा ऑर्डर था? Communal government order. इस कॉमनल Government Order के तहत गवर्नमेंट के पास ये पावर थी कि वो कुछ सीट्स रिजर्व कर सकती थी, और वो किसके लिए रिजर्व कर सकती थी? किसी के लिए भी, जो भी उनको लगता है कि वीकर सेक्शन है या उसकी माइनॉरिटी में है, ठीक है, या बैकवर्ड है, तो उनके लिए ये सीट्स रिजर्व कर सकती थी। तो Champakam Dorairajan का इस बेसिस पे एडमिशन नहीं हो पाया। और ये 1950s की बात है जब हमारा देश नया नया आज़ाद हुआ था। आप सोचेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है, आपने पिछले लेक्चर में ही पढ़ाया है, उसमें आपने बोला था कि ये तो फंडामेंटल राइट है, हो सकता है। देखिए 1950 तक हमारे Article 15(4 ऐड नहीं हुआ था, जिसमें कि स्टेट को पावर है कि कुछ स्पेशल प्रोविजन बना सकती है अदर बैकवर्ड कास्ट के लिए, स्केड्यूल ट्राइब के लिए, स्केड्यूल कास्ट के लिए। ठीक है, तब तक ये प्रोविजन नहीं आया था, ये आर्टिकल नहीं आया था। इसी बेसिस पे जो कि हमारा, आपको मैंने अभी बताया कि 16, Article 16 में ये मेंशन है कि स्टेट किसी के साथ भी पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है, उसको इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करानी होगी, वो कास्ट के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है। 15 क्लॉज 1 में भी ये दिया हुआ है कि स्टेट किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है, भेदभाव नहीं कर सकता है कास्ट के बेसिस पे। तो ये इसी आर्टिकल के बेसिस पे वो कोर्ट पहुंची। उन्होंने बोला कि मेरा मेडिकल में एडमिशन नहीं हो पाया, मैंने स्कोर सफिशिएंट किया था, ये मेरा फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन है। मैंने अभी आपको बताया है Article 15 क्लॉज 4 उस समय नहीं आया था, जिसमें कि ये मेंशन है कि स्पेशल प्रोविजन गवर्नमेंट बना सकती है, पार्लियामेंट बना सकती है, इसीलिए वो कोर्ट में चैलेंज कर पाई इस केस को। अब इसमें लीगल इशू क्या आ रहा था, देखिए लीगल इशू ये आ रहा था कि जो कॉमनल Government Order था, जो कास्ट बेस पे था, ठीक है, क्या वो जॉब्स रिजर्वेशन जॉब्स में देने के लिए सही है, क्या वो कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है कि नहीं है। दूसरा क्वेश्चन ये उठा, क्या स्टेट इस तरह का रिजर्वेशन दे सकती है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के लिए कास्ट बेसिस पे? तो Champakam Dorairajan ने तो बोल दिया कि मेरे Article 16(1 का वायलेशन हुआ है, Article 15(1 और 2 का वायलेशन हुआ है, मेरा एडमिशन होना चाहिए था। अब स्टेट ने क्या बोला, देखिए स्टेट ने बोला कि हमें डीपीएसपी में बताया गया है Article 46 में कि हमको स्पेशल केयर देना होगा जो वीकर सेक्शन होगा, जो इकोनॉमिकली वीक होंगे, जो डिप्राइव्ड होंगे काफ़ी, जो बैकवर्ड होंगे, तो उनके लिए हमें स्पेशल प्रोविज़न बनाना है, हमें स्पेशल केयर रखना है। डीपीएसपी से ही हम सारे लॉ को बनाते हैं, उसको मद्देनजर रखते हुए बनाते हैं, तो हम इसको कैसे वायलेट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए फंडामेंटल राइट एक तरफ, एक तरफ डीपीएसपी, ठीक है। फंडामेंटल राइट को लेके कौन क्लेम कर रहा है, Champakam Dorairajan कह रहे हैं कि मेरा एडमिशन नहीं हो पाया, मेरा फंडामेंटल राइट का वॉल्यूशन हुआ है। डीपीएसपी को लेके स्टेट बोल रहा है कि डीपीएसपी को मद्देनजर रखते हुए हमको लॉ बनाना होता है, उसमें बोला गया है कि हमको वीकर सेक्शन का ध्यान रखना है, उनका स्पेशल केयर करना है। डीपीएसपी आपका होता है directive principles of state policy. इसमें बहुत सारे आर्टिकल्स हैं, काफ़ी एथिकली तरीके से इसको लिखा गया है, सो डैट कि गवर्नमेंट जो है कोई भी लॉ बनाए इसको देख के बनाए, इसको अपने दिमाग में रख के बनाए, सो डैट कि लॉज जो हों लोगों के वेलफेयर के लिए बने। तो स्टेट ने यही बोला कि डीपीएसपी के Article 46 में हमें ये बोला गया है कि हमें इकोनॉमिक इंटरेस्ट में बात करनी होगी शेड्यूल कास्ट के लिए, शेड्यूल ट्राइब के लिए और अदर जो वीकर सेक्शन होंगे उनके लिए ऐसे एक स्पेशल केयर रखना होगा। तो हमने अगर कॉमनल Government Order के तहत कुछ सीट्स रिजर्व की तो क्या गलत किया, कॉन्स्टिट्यूशन ही तो बोल रहा है ना। तो अब देखिए दिक्कत क्या है, जो आपका डीपीएसपी है ना वो कोर्ट में इन्फोर्सेबल नहीं है, फंडामेंटल राइट आपका इन्फोर्सेबल है। अगर डीपीएसपी के अकॉर्डिंग कोई अगर लॉ नहीं बनाया गया है और आप कहेंगे कि नहीं डीपीएसपी के अकॉर्डिंग लॉ बनना चाहिए था, ये तो गलत है, ये आपने वायलेशन किया है डीपीएसपी का, तो ये कोर्ट में आप इस बेस इसको चैलेंज नहीं कर सकते हैं। अब कोर्ट ने क्या बोला, देखिए कोर्ट ने बोला कि फंडामेंटल राइट अपनी जगह, डीपीएसपी अपनी जगह। राइट जो है वो डीपीएसपी को प्रिवेल करेगा, ओवर रूल करेगा, और डीपी और जो डीपीएसपी है वो नहीं देखा जाएगा, पहले पहले फंडामेंटल राइट्स की बात रखी जाएगी, उसके बाद डीपीएसपी को देखा जाएगा। और जो फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी है, ठीक है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, बट फंडामेंटल राइट्स को हम पहले प्रायोरिटी देंगे। किसी भी तरीके से हम फंडामेंटल राइट्स को एब्रिज नहीं कर सकते, ओवरराइड नहीं कर सकते, जो कि पार्ट थ्री के द्वारा गारंटी किया गया है। देखिए एग्जाम नज़दीक है, आप जल्दी जल्दी इसमें प्रज्ञान जो हमारा एक इनिशिएटिव है प्रज्ञान टू, इसमें आप अपने आप को रजिस्टर करा लीजिए और इसमें कोई भी किसी भी तरीके की फ़ीस नहीं है। इसमें अपने को रजिस्टर कराइए सो that कि आप अपने आप को जान सकें कि आपकी तैयारी कितनी हुई है, और इसमें आप ऑल इंडिया रैंक जान पाएंगे अपनी, और टॉपिक वाइज डिटेल एनालिसिस किया गया है, और इसमें आपको एक प्रिंटेबल नोट्स भी मिलेंगे जिसको आप प्रिंट करा सकते हैं, और ये चार अप्रैल को दस बजे से स्टार्ट होगा, तो प्लीज़ इसको आप जाके ज्वाइन कीजिए और कोई भी इसके लिए शुल्क नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इस judgement का इम्पैक्ट क्या पड़ा, जब Supreme Court ने बोल दिया कि भैया आप तो फंडामेंटल राइट्स को प्रायोरिटी देनी पड़ेगी, आप इस तरीके से नहीं कर सकते। जब ऐसा बोल दिया इसका मतलब कि गवर्नमेंट का जो कॉमन सॉरी जो कॉमनल Government Order था उसकी तो कोई वैल्यू अब रह नहीं गई, क्योंकि वो फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन कर रहा है। तो एज यूजुअल जितने judgement मैंने आपको बताया है, जब जब स्टेट हार जाता है तो वो क्या करता है, अमेंडमेंट ले आता है। First Amendment के तहत Article 15(4 इंसर्ट करते हुए बोलता है स्टेट पार्लियामेंट कोई भी स्पेशल प्रोविजन बना सकती है सोशली एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास के लिए, स्केड्यूल कास्ट के लिए, स्केड्यूल ट्राइब के लिए, उनके अपलिफ्टमेंट और उनके एडवांसमेंट के लिए। ठीक है, तो अभी आपका जो डाउट होगा ये चीज़ कि रिजर्वेशन तो पहले से ही था सर, तो मैंने आपको बता दिया था वो चीज़ कि रिजर्वेशन तब तक नहीं आया था, ये वाला आर्टिकल ऐड नहीं हुआ था, इसीलिए Champakam Dorairajan चैलेंज कर पाए थे। ठीक है, तो इसी केस के बाद से First Amendment के तहत Article 15 क्लॉज 4 को ऐड किया गया और बोला गया कि स्पेशल प्रोविजन स्टेट बना सकती है उनके लिए जो कि सोशली एजुकेशनल बैकवर्ड हैं, स्केड्यूल्ड कास्ट हैं, जो स्केड्यूल्ड ट्राइब हैं। ठीक है, अब इसी के बाद एक केस और था, शंकरी प्रसाद केस। शंकरी प्रसाद केस में क्या हुआ, उसमें judgement में Supreme Court ने बोला कि पार्लियामेंट किसी भी फंडामेंटल राइट को अमेंड कर सकती है आर्टिकल 368 के तहत, किसी भी फंडामेंटल राइट्स को अमेंड कर सकती है आर्टिकल 368 के तहत। इसके इसी के बाद एक judgement और आया, Golaknath versus state of Punjab 1967 का। इसमें Supreme Court ने बोला, देखिए बेसिकली इसमें मैंने ये पहले मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ ये केस, आप पिछली वीडियो में देख सकते हैं गोलकनाथ का केस, बट मैं थोड़े में आपको बता देता हूँ। इस केस में क्या हुआ था कि एक एक्ट था जिसके तहत लैंड एक्वायर कर रही थी गवर्नमेंट और बोल रही थी कि हम आप इतनी ज़्यादा लैंड रख नहीं सकते, एक लिमिटेड लैंड रख सकते हैं। तो गोलकनाथ दो भाई थे, उनकी फाइव हंड्रेड एकड़ लैंड थी, जिसमें से कि तीस एकड़ लैंड उनको दे दी गई गोलकनाथ ब्रदर्स को, और चार सौ सत्तर लैंड उन्होंने एक्वायर कर लिया और बोला कि Punjab security and land tenure के एक्ट के तहत चार सौ सत्तर लैंड जो है, चार सौ सत्तर एकड़ की लैंड जो है वो हम वेलफेयर के लिए टेनेंट्स को बांट देंगे और जो फार्मर्स हैं जिनके पास लैंडलेस लोग हैं उनको बांट देंगे, ठीक है, उनके अपलिफ्टमेंट के लिए। तो इसी को लेकर गोलकनाथ कोर्ट पहुंचे थे, उन्होंने कहा कि ये पूरी तरीके से अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। देखिए जो Punjab security and land tenure act था ना, उसको इन्होंने अमेंड किया था और उसको अमेंड करते हुए ये बोला था कि आप कुछ ही अमाउंट की, कुछ ही एकड़ ज़मीन अपने पास रख सकते हैं, आप इससे ज़्यादा नहीं रख सकते। तो उसी एक्ट के तहत इन्होंने एक्वायर कर ली थी गोलकनाथ की ज़मीनें। साथ ही साथ Punjab security land tenure act जो था उसको नाइन्थ स्केड्यूल में डाल दिया था सेवेंटी सेवनटीन अमेंडमेंट एक्ट के तहत। उन्होंने क्या किया, नाइन्थ स्केड्यूल में इसलिए डाल दिया सो that कि वो जुडिशियल रिव्यू से वंचित हो, एक्सक्लूडेड रहे, उसको कोई कोर्ट में चैलेंज ना कर पाए इनके एक्ट को। तो नाइन्थ स्केड्यूल जो था वो यही बोलता था कि कोई भी लॉ अगर नाइन्थ स्केड्यूल के अंदर है तो कोई पर्सन उसको कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकता है, वो जुडिशियल रिव्यू से एक्सक्लूड है। फिर Supreme Court ने judgement दिया इसमें, जो गोलकनाथ केस था, उन्होंने ये बोला कि आर्टिकल 368 में पार्लियामेंट को सिर्फ प्रोसीजर बताया गया है अमेंडमेंट करने का, उसमें ये नहीं बोला गया कि अमेंडमेंट करना है। तो Supreme Court ने बोला आप बिल्कुल भी फंडामेंटल राइट को अमेंड नहीं कर सकते हैं, उसमें सिर्फ प्रोसीजर बताया गया है, आपको अमेंड करने की पावर बिल्कुल भी नहीं है। आप कॉन्स्टिट्यूशन को कीजिए पर फंडामेंटल राइट को आप अमेंड नहीं कर सकते हैं। ठीक है, ये गोलकनाथ केस का judgement था। अब देखिए पहले क्या बोला शंकरी प्रसाद में कि आप अमेंड कर सकते हैं आर्टिकल 368 के तहत। फिर से केस आया गोलकनाथ का, जो कि शंकरी प्रसाद का पूरा केस ही पलट दिया, judgement पलट दिया, कहा कि आप अमेंड नहीं कर सकते आर्टिकल 368 के तहत क्योंकि आर्टिकल 368 में प्रोसीजर बताया गया है, अमेंड करने को नहीं बोला गया। अब गोलकनाथ के बाद केस आया Kesavananda Bharati case versus state of Kerala case, जो कि 1973 में इसका judgement आया था। इसमें क्या बोला कि पार्लियामेंट चाहे पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर दे, फंडामेंटल राइट को भी अमेंड कर दे, मतलब आप जो मन चाहे वो आप अमेंडमेंट कर दीजिए, बस जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको आप जरा सा भी छेड़छाड़ के साथ मत कीजिए, फिर गलत हो जाएगा। अब बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, देखिए बेसिक स्ट्रक्चर कुछ ऐसा स्पेसिफाई नहीं किया गया था, ठीक है। अब इसके बाद से क्या हुआ था ना, बेसिक स्ट्रक्चर जब ये वर्ड इंट्रोड्यूस हुआ केशवानंद भारती केस में, इसके बाद से कोई भी केस पे क्वेश्चन उठता था तो ये नहीं उठता था कि कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है कि नहीं। इसके बाद से ये बोलने लगे सब कि ये जो केस है कहीं बेसिक स्ट्रक्चर तो नहीं वॉयलेट कर रहा है। तो बेसिक स्ट्रक्चर जैसे जैसे केस आते गए वैसे वैसे और ज़्यादा वो क्लेरिफाई हुआ कि बेसिक स्ट्रक्चर क्या है। बेसिक स्ट्रक्चर में ये डिफाइन किया गया कि जुडिशियल रिव्यू बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर आता है, बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर सेपरेशन ऑफ पावर आता है। तो जैसे जैसे केस आते गए वैसे वैसे बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर वर्ड्स आते गए और समझ आने लगा, क्लेरिफाई होने लगा कि बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं। तो केशवानंद भारती केस में यही बोला गया 1973 में कि पार्लियामेंट कुछ भी अमेंडमेंट कर ले, कॉन्स्टिट्यूशन को भी अमेंड कर ले, फंडामेंटल राइट को कर ले, पर बेसिक स्ट्रक्चर को बिल्कुल भी छेड़छाड़ ना करे। ऐसा ना हो कि आप फंडामेंटल राइट तो दिए हैं बट जुडिशियल रिव्यू हटा लें। अब जब जुडिशियल रिव्यू ही की पावर आप छीन लेंगे कोर्ट की, जब जुडिशरी की पावर छीन लेंगे तो वो फंडामेंटल राइट का कोई एग्जिस्टेंस का मतलब ही नहीं होगा, वो मीनिंगफुल एग्जिस्टेंस का कोई मतलब ही नहीं उसका। फिर फिर तो कोर्ट जा ही नहीं सकता। तो उस फंडामेंटल राइट का मतलब क्या? अगर आप कुछ आर्बिट्री पावर यूज करेंगे, आर्बिट्री लॉ ले आए, तो किसके पास जाएगा सिटीजन? ठीक है, तो बेसिक स्ट्रक्चर के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी, केशवानंद भारती केस में बोला गया। मैंने आपको बताया क्या, शंकरी प्रसाद 1951 में आया, उसमें बोला गया 368 के तहत आप कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर सकते हैं, प्लस 368 को भी अमेंड कर सकते हैं। उसके बाद कौन सा केस आया, गोलकनाथ केस, उसमें बोला गया क्या कि आप 368 के तहत अमेंड फंडामेंटल राइट अमेंड नहीं कर सकते हैं, क्योंकि 368 में सिर्फ प्रोसीजर बताया गया है, पार्लियामेंट को ये नहीं बोला गया कि आप अमेंड कर सकते हैं, सिर्फ प्रोसीजर बताया गया है। उसके बाद आपका आया केशवानंद भारती केस 1973, फिर से पलट दिया पूरा केस। उसने बोला कि आप पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर लीजिए, फंडामेंटल राइट को अमेंड कर लीजिए, बस आप बेसिक स्ट्रक्चर को जरा भी छेड़छाड़ मत कीजिए उसके साथ। ठीक है, अब आया मिनर्वा मिल केस, जो कि यूनियन ऑफ इंडिया के साथ था, 1980 का केस है ये। अब इसमें क्या हुआ इस केस में कि सिख टेक्सटाइल अंडरटेकिंग एक्ट 1974 के तहत अगर गवर्नमेंट को लगता है कि कोई इंडस्ट्री ठीक से फंक्शन नहीं कर पाई, रन नहीं कर पा रही, तो वो उसको नेशनलाइज कर सकती है, उसको टेक ओवर कर सकती है। ठीक है, तो इसमें जो क्वेश्चन उठाया गया वो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट का क्वेश्चन उठाया गया, जिसके अंदर सेक्शन फोर, सॉरी, सेक्शन 5 एंड 55 को चैलेंज किया गया, जिसमें बोला गया कि जुडिशियल रिव्यू की पूरी पावर को डैमेज कर रही है, कहीं ना कहीं उसको खत्म करने की कोशिश की जा रही है। तो Supreme Court ने बोला कि भैया जुडिशियल रिव्यू जो है ना, उसके साथ आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते, क्योंकि ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बोल दिया है कि बेसिक स्ट्रक्चर के साथ आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं। पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को आप अमेंड कर दीजिए, फंडामेंटल राइट को अमेंड कर दीजिए, और बेसिक स्ट्रक्चर को नहीं कर सकते आप छेड़छाड़, क्योंकि बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर जुडिशियल रिव्यू आता है, तो जुडिशियल रिव्यू को भी आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते, ना ही अमेंड कर सकते हैं। अभी मैंने आपको इसके पहले ही बताया है। ठीक है, तो Supreme Court ने बोला कि देखिए फंडामेंटल राइट और जो डीपीएसपी है आपका, उसके बीच कोई टसल नहीं है, कोई वार्ड नहीं है, दोनों एक अलग चीज़ हैं और दोनों ही एक दूसरे के लिए कॉम्प्लीमेंट्री हैं। दोनों को, दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के लिए और हमारे डेवलपमेंट के लिए। क्योंकि देखिए फंडामेंटल राइट अगर एक तरफ आपको राइट दे रहा है स्टेट की आर्बिट्री पावर से बचने के लिए, तो दूसरी तरफ जो डीपीएसपी है वो किसी ना किसी के लिए अपलिफ्टमेंट की बात कर रहा है ना, वो भी तो सिटीजन के लिए ही कर रहा है कुछ। डीपीएसपी में बताया गया है आपको कि स्टेट को बताया गया है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको आपको ध्यान रखते हुए लॉस को बनाने हैं, सो that लोगों का अपलिफ्टमेंट हो, उनका एडवांसमेंट हो, उन पे भी ध्यान दिया जाए, उन सेक्शन लोगों पे ध्यान दिया जाए। तो दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण है, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं और दोनों ही कॉम्प्लीमेंट्री एक दूसरे के लिए, और दोनों को ही बैलेंस करके चलना पड़ेगा। तो Supreme Court ने यह भी बोला कि देखिए ये कोई तो टसल तो है नहीं फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी में। अब हम कह दें डीपीएसपी को हम प्रायोरिटी दे दें या फंडामेंटल राइट को प्रायोरिटी दे दें, तो इससे तो काम चलेगा नहीं, क्योंकि दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं। अब जब दोनों ही इंपॉर्टेंट है तो किसी एक को हम प्रायोरिटी नहीं दे सकते, क्योंकि उससे कॉन्स्टिट्यूशन को हार्म पहुंचेगा। तो इसीलिए किसी को एक प्रायोरिटी नहीं देंगे, दोनों को बैलेंस कर चलना पड़ेगा। हमें ये समझना होगा कि दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं, तो हम इस तरीके से नहीं कर सकते और ना ही बेसिक स्ट्रक्चर को छेड़छाड़ कर सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर जुडिशियल रिव्यू आता है। ठीक है, हम लोगों ने पूरा judgement पढ़ लिया। अब जो हमारा judgement था, सबसे पहला judgement कौन सा था हमारा? Champakam Dorairajan था, जिसमें Supreme Court ने बोला फंडामेंटल राइट जो है उसको प्रायोरिटी रखा, प्रायोरिटी पर रखा जाएगा डीपीएसपी को बाद में, क्योंकि फंडामेंटल राइट मोर इंपॉर्टेंट है। ठीक है, उसके बाद हमारा केस आया कौन सा, उसके बाद हम लोग ने जाना शंकरी प्रसाद में बोला गया कि आर्टिकल 368 के तहत पार्लियामेंट किसी भी एक्ट को, फंडामेंटल राइट को अमेंड कर सकती है, साथ ही साथ आर्टिकल 368 को भी अमेंड कर सकती है। फिर गोलकनाथ केस आया जिसमें कि पार्लियामेंट ने बोला कि पार्लियामेंट के पास ये पावर नहीं है कि वो फंडामेंटल राइट को अमेंड करे, क्योंकि आर्टिकल 368 में सिर्फ प्रोसीजर बताया गया है, अमेंड करने की पावर नहीं है। फिर केशवानंद भारती केस आया, उसमें बोला गया कि पार्लियामेंट चाहे किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन के एक्ट को, फंडामेंटल राइट को अमेंड कर दे, बट बेसिक स्ट्रक्चर के साथ छेड़छाड़ ना करे। उसके बाद आपका आया Minerva Mills का केस, जिसमें कि गवर्नमेंट, जिसमें कि Supreme Court ने बोला कि आपको बैलेंस करके चलना होगा, फंडामेंटल राइट्स भी इंपॉर्टेंट है, डीपीएसपी भी इंपॉर्टेंट है, दोनों को मद्देनजर रखते हुए चलना होगा, दोनों ही कॉम्प्लीमेंट्री रहेगी एक दूसरे के लिए, और आप बेसिक स्ट्रक्चर को छेड़छाड़ नहीं कर सकते, जिसमें कि इन्होंने जुडिशियल रिव्यू की पावर खत्म करने की कोशिश की थी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट को लाते हुए। उन्होंने यही कहा Supreme Court ने, बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर ही आता है जुडिशियल रिव्यू, तो आप इसको नहीं छू सकते हैं, इसकी छे-, इसको छेड़छाड़ नहीं कर सकते इसके साथ आप। ठीक है, आप लोग OnlyIAS का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, सो that आपको इजीली वहाँ से पीडीएफ्स मिल जाएँ करंट अफेयर की, द हिंदू एडिटोरियल की जो डेली अपडेट आती हैं उसकी PDF मिल जाए, और जो भी अपडेट्स यूट्यूब वीडियो की आती हैं वो भी आपको वहाँ पर चल जाएगा। UPSC और स्टेट पीसीएस से कोई रिक्वायर्ड PDF वहाँ डलेंगी तो वो भी आपको इजीली मिल जाएगी, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। देखिए 5 अप्रैल से हमारा एक 1 ईयर कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है, और जिसमें कि हम लोग एनसीईआरटी के chapter wise video lesson provide कराएंगे क्लास 6 से लेकर 12 तक, और साथ ही साथ एनसीईआरटी की बुक वाइज टेस्ट सीरीज होंगी और आंसर राइटिंग की क्लासेस भी होंगी, और आपको काफ़ी सारे इसमें लेक्चर्स मिलेंगे 300 प्लस लेक्चर्स वीडियो लेसन्स मिलेंगे मेन सब्जेक्ट्स के, ठीक है। स्पेशल आंसर राइटिंग क्लासेस भी होंगे, ऐसे राइटिंग क्लासेस होंगी, टेस्ट भी होगा, complete 8 full length mains test series भी होंगी इसमें। इतना सारा आपका इसमें इंक्लूड रहेगा। साथ ही साथ आपको सी सैट की क्लासेस होंगी, एवरी संडे आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। 500 घंटे की आपके प्राइम सब्जेक्ट्स की वीडियो लेसन्स होंगे और आपको प्रिंटेड नोट्स मिलेंगे OnlyIAS के, जो कि आपके घर तक पहुंचाया जाएगा डिलीवरी के थ्रू। 5 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है, इसको आप इनरोल कर लीजिए सो डैट कि आप इसका लाभ उठा सकें। तो हम लोग अपने अगले नेक्स्ट judgement में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।